तो गाईज हम सब जानते थे कि हमें X-Force X-Men Universe में कभी न कभी ज़रूर दिखेगा पर हमें ये आइडिया बिल्कुल भी नहीं था कि Deadpool X-Force को इंट्रिद्यूस करवाएगा मुझे पता है कि आप मेंसे कई लोग सोच रहे होंगे कि Deadpool 2 का Final Trailer का Breakdown कहा है पर इस Final Trailer में हमें जितनी भी चीज़े दिखी हैं उनके बारे में मैं पिछली Trailer Breakdown में अलरीडी सब कुछ बता चुका हूँ तो अभी हमें ध्यान देना चाहिए X-Force ग्रूप पर और देखना चाहिए कि इस ग्रूप के मेंबर्स कौन-कौन है तो गाइज मैं हूँ अमन सिना और आज हम बात करने वाले हैं Deadpool 2 में दिखने वाले X-Force और X-Men ग्रूप के वारे में तो स्पोईलर्स का ध्यान रखते हुए चले शिरू करते हैं Recently आए Deadpool 2 के Final Trailer में हमें First Look मिला X-Force के सारे Characters का पर Comics में X-Force को Deadpool ने इंटर्डूज नहीं किया था Comics में Cable ने X-Force को इंटर्डूज किया ताकि आने वाले खतरनाक future को चेंज कर सके और Deadpool 2 के Trailer में मामला कुछ और ही लग रहा है तो चलिए इस Deadpool की बनाई X-Force के बारे में और जानते हैं सबसे पहले बात करते हैं खुद Deadpool की Trailer को देखते हुए हम ऐसा कह सकते हैं कि Deadpool इस X-Force टीम का लीडर है Deadpool की सबसे बड़ी ताकत है उसकी regenerative healing factor पर इन सब के साथ साथ उसके पास है super human strength और master martial art skills प्लस इन सब से भी बात ना बने तो डेटपूल के पास जबरदस बड़वर करने में PhD है तो 2016 में एक R-rated franchise को successfully launch करने के बाद ये बहुत obvious है कि X-Force को launch करने का जिमा डेटपूल के हाथों में क्यों swap आ गया comics में डेटपूल कई teams का member रह चुका है जिसमें से X-Force एक team है पर उसका किसी team का leader होना ये बहुत अजीब बात होगी पर ये डेटपूल की movie है और अजीब होना इस franchise का बस एक छोटा सा हिस्सा है तो X-Force का डेटपूल के दोरा introduce कराना ये एक possible hint है कि हमें Deadpool 3 की जगा X-Force movie दिखे अब बात करते हैं केबल की केबल का role play कर रहा है Thanos मेरा मतलब है कि Thanos का role play करने वाले Josh Bolin तो केबल बेशा किस टेलर में X-Force का part नहीं लग रहा पर ये कहना safe है कि कभी ना कभी वो इस team का part ज़रूर होगा केबल techno organic wire speed है जिसके पास telepathic और sionic powers है इन सब के साथ साथ केबल के पास एक cybernetic हाथ और cybernetic आख है जिससे वो force field create कर सकता है आपको ये जानकर हैरानी होगी पर केबल time में travel कर सकता है उसकी strength level tense में है और वो भी खुद को heal कर सकता है पर Deadpool जितना fast नहीं अब बात करते हैं Domino की अगर आप comic book fans हैं तो आप जानते ही होंगे कि X-Force Domino के बिना possible है ही नहीं Domino का role play कर रही है Zazie Beats और Domino के पास बस एक ही super power है कि वो lucky है जिसका मतलब है कि Domino probability को अपने favor में manipulate कर सकती है पर अपने इस power से वो किसी और को लग नहीं दे सकती ये powers बस उसके लिए काम करते हैं इसके साथ साथ Domino एक जबरदस निशानेबाज high skilled athlete और armed combat में expert है Deadpool 2 में Domino के traditional albino look को ditch करके एक नया look दिखाया गया है जिसमें Domino की एक आँक काली होने के बजाए सफेध है इसे कहते हैं Deadpool touch अब बात करते हैं Bedlam की ये चीज फाइनल टेलर में ही confirm हुई कि Terry Crews Bedlam नाम की mutant का role play करेंगे कॉमिक्स में Bedlam Domino का साथ ही होता है Bedlam के पास bio electromagnetic field generate करने की power है जिसका मतलब अगर वो किसी भी electrical या electronic equipment को छूता है तो वो equipments काम करना बंद कर देंगे हाला कि कॉमिक्स में Peter Wisdom Bedlam को train करता है कॉमिक्स Marvel की जेब भर रहे थे तब इस कॉमिक के characters का look बहुत जबरदस था और इस cartoonish पर hairy look में सबसे आगे था Shatter Star पर trailer में दिखाया कि Shatter Star उतना strong नहीं दिख रहा पर ये trailer है तो इसमें से हम ज़्यादा कुछ guess नहीं कर सकते तो कॉमिक्स में Shatter Star के पास super human level की physical और mental powers है प्लस उसके bones खोखले हैं जिसकी वएसे उस जितना दिखता है उससे जादा हलका है और इसी वएसे उसके athletic और acrobatic skills और तेज हो जाते हैं कॉमिक्स में Shatter Star के origin में time traveling और alternate dimensions दोनों का important role है पर हम movie में expect कर रहे हैं कि हमें ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा अब बात करते हैं Peter wisdom की तो जब बात होती है mutants की तो Peter जैसा नाम दूर दूर तक सुनाई नहीं देता और Deadpool 2 के trailer में भी ऐसा ही दिखाया गया है कि Peter के पास कोई powers नहीं है पर comics में Peter wisdom एक British secret agent होता है जो कि mutants और supernatural beings पर नज़र रखता है हाला कि comics में Peter खुद एक mutant है जो कि अपने हाथों से गरम चाकू बना सकता है पर इस मुच्छर character से ये सब कोई दूर दूर तक expect नहीं कर सकता तो ये तो थे X-Force के characters अब हम बात करते हैं Deadpool 2 में दिखने वाले X-Men characters की सबसे पहले बात करते हैं Negasonic Teenage Warhead की तो Negasonic Teenage Warhead Fox को Ego के बदले में मिली जब James Gunn ने Fox से Ego के rights मांगे तो Fox ने Marvel से Negasonic Teenage Warhead को यूज करने के rights मांगे और हमें पहली Deadpool movie में दिखी Negasonic Teenage Warhead Comics में इस character के पास Limited Telepathy और Precognitive Powers थी इसलिए वो हमेशा शांत रहती है हाला कि Deadpool movie में शांत लोग जादे शांत नहीं रहते तो Fox ने इस character के powers से चेंज कर दिये और अब हम उसे अपनी नई powers को यूज करते देख सकते हैं अब बारी है Colossus की तो ये बहुत ही obvious है कि Colossus Deadpool movie में X-Men को represent करता है क्योंकि studio के पास बागी characters को दिखाने के पैसे नहीं है Colossus को हम जितना जानते हैं Colossus उससे जादा powerful है अपनी body को organic steel ने बदलने के अलावा Colossus superhuman strength और superhuman stamina के साथ-साथ extreme level की durability hold करता है जिसकी वएसे उसको नुक्सान पहुचाना nearly impossible है हाला कि अगर उसके आसपास vibranium या adamantium हो तो बात अलग है प्लस अगले साल आने वाली movie तो न्यू म्यूटेंस में दिखने वाली character magic Colossus की बहन है तो शायद इस movie में इस बारे में कुछ बात हो लासने बात करते हैं सर्ज की कई फैंस का मानना है कि सर्ज X-Force का पार्ट होगी पर नहीं सर्ज बिलॉंग करती है X-Man में और इस बात को टेलर के कुछ शॉट्स कंफर्म करते हैं जहां सर्ज हमें सिरफ Negasonic Teenage Warhead के साथ दिख रही है सर्ज एलेक्रिसिटी को एब्सॉर्ब करके उसे चैनल कर सकती है स्पीड या ओफेंसिव मूव्स में जैसा कि हमें टेलर में दिखा इसके साथ साथ कुछ पावर गाउंटलिट्स की मदद से सर्ज एलेक्रिसिटी को डिएक्रि डिस्चार्ज कर सकती है तो ये तुथी डेडपूल में दिखने वाली टीम्स की बात अभी रिसेंटली खबर ये भी आई है कि डेडपूल की हिंदी डबिंग रनवीर सिंग कर रहे हैं जिससे कई फैंस निराश हैं और कुछ लोग खुश मेरा इस बारे में यही कहना है कि सिरफ ट्रेलर देखके हम मुवी को जज नहीं कर सकते तो हमें पहले मुवी देखनी होगी फिर हमें पता चलेगा कि रनवीर सिंग ने जबरदस डबिंग करी है या नहीं हाला कि पहले भी कुछ बॉलिवूड एक्टर सूपर हीरो मुवी की डबिंग कर चुके हैं पर छोटे मोटे पॉइंट्स को छोड़के ओवरॉल फैंस को इस बात से जादा फर्क नहीं पड़ा है तो हमें डबिंग की उतनी चिंता करने की ज़रुत नहीं है तो गाइस ये थी वीडियो डेड़पूल 2 में दिखने वाले सारे क्याइक्टरS के बारे में हाला कि अभी हमें कोई आइडिया नहीं है कि जुलियन डनिसन और बिल सकार्स कार्ड कौऊंसे म्यूटेंट का रोल प्ले कर रहे हैं इसलिए हमने उनके characters के वारे में कोई बात नहीं करी पर फिर भी अगर उनसे कोई detail मिस हो गई हो तो प्लीज मैं अक्मेंट में ज़रूर बताएं साथी साथ मुई ये बताएं कि आपके हिसाब से केबल इस movie का विलन है या असले विलन कोई बड़ा खिलाडी है उपर से latest super news और awesome superhero facts के लिए हमें facebook, twitter, instagram और google प्रस से follow करना ना भूलें हम हर जगा है तो guys अगर आप Deadpool के बार में और जानना चाहते हैं तो मैं आपको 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 ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेर ज़रूर करें और इसे कई सारे super content के लिए हमाये channel को subscribe करना ना भूलें Thank you guys This is Aman Sina and you are super super Peace